Hey guys, good evening. कैसे हैं आप सब? आप होप सब अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और मुझे इसी टाइम शायद 6 साढ़े 6 बजे इसी टाइम मैं ब्लॉग शूट कर रही हूँ। डिनर के लिए मैं palak paneer का सोच रही थी, तो सोचा इसी को वीडियो बना लेती हूँ। पालक को पहले अच्छे से मैंने कटिंग करती हूँ, क्योंकि इसका नाड़ा बहुत बड़ा लंबा लंबा था, तो अच्छे से उसको कटिंग कर लेती हूँ, उसका अलग से रखती हूँ। और पालक थोड़ा अलग प्रोसेस में बना रही हूँ आज। बहुत लोग बहुत तरीके होते हैं बनाने के लिए। मैं थोड़ा अपने दिमाग लगा गया क्योंकि इससे इस टाइप के बनाने से कैसा लगता है उसका टेस्ट, वही आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मुझे palak paneer बहुत ज़्यादा पसंद है। ऐसा नहीं है कि मैं सारा टाइम नॉनवेज ही खाती हूँ, नॉनवेज खाती हूँ, बहुत वेज भी खाती हूँ। और palak paneer बहुत मुझे भी अच्छा लगता है, रोटी के साथ बहुत अच्छा लगता है। और ये देखिए, मैंने पनीर को भी क्यूब साइज का भी कट कर लिया है। और पहले मैं कढ़ाई गरम करती हूँ। पानी में थोड़ा सा पानी मैंने ऐड भी किया था कढ़ाई में। उसको नॉर्मली 2-3 मिनट के लिए उसको थोड़ा सा बॉयल के लिए डालती हूँ। जो ग्रीन ग्रीन दिख रहा है ना, वो उसका कलर चेंज ना हो, बस 2-3 मिनट के लिए इसको बॉयल करना है। ये देखिए, थोड़ा सा अच्छे से मैं पालक को कटिंग करके अच्छे से धो लेती हूँ। और पानी सोख होने के बाद थोड़ा सा आप नॉर्मली अलग है गर्म पानी, माने क्या बोलते हैं, कुछ भी बर्तन में गर्म पानी गर्म कर लो, उसमें डाल ही दो और उससे निकाल दो। इसी वजह से भी हो दो कि कितना प्रोसेस होता है। सो मुझे ये ज़्यादा काफ़ी <laughs> बेहतर लगा, तो मैं चलो इसी वजह से इसको मैं इसी टाइप का गर्म कर लेती हूँ, बॉयल कर लेती हूँ। ज़्यादा गर्म नहीं, 2-3 मिनट का होता है बॉयल। ये देखिए, मैंने नॉर्मली इसको ड्रेनेज कर लिया है, उसका पानी सोख कर लिया है। और इसको मैं ग्राइंड कर दूँगी। आप चाहे ग्राइंड में क्या बोलते हैं, मैं नॉर्मली ऐसे पत्ते को ग्राइंड कर लेती हूँ। बॉयल जो पत्ते अलग से रखे थे उसको ऐसे ही मैं ग्राइंड कर लेती हूँ। आप चाहो तो टमाटर, लहसुन, अदरक, थोड़ा सा ज़ीरा, ऐसे थोड़ा सा हल्का सा फ्राई करके आप इससे में भी ऐड कर सकते हो, उसका टेस्ट भी और अच्छा लगता है। मैं इसीलिए अलग प्रोसेस से कर रही हूँ, तो मैं देखती हूँ, ट्राई करती हूँ कि अच्छा लगेगा कि नहीं, कि मैंने वीडियो में बहुत सारे वीडियो में देखा है, बहुत सारे प्रोसेस के हिसाब से palak paneer बनाते हैं, तो मुझे काफ़ी बेहतर लगा ये ऐसे। और सीरियसली मैं वीडियो बना रही हूँ, पर मुझे बहुत ज़्यादा खाने के बाद मुझे बहुत ज़्यादा इसका टेस्ट अच्छा लगा। ये देखिए मैंने ग्राइंड कर लिया है, रिफाइंड ऑयल ही यूज़ किया है। बहुत आसान होता है इस palak paneer, मुझे तो काफ़ी आसान लगा, इसी प्रोसेस से मैं करती हूँ। और सो गाइस थोड़ा सा प्याज, मैंने आधा प्याज लिया था और उसको थोड़ा सा फ्राई कर लेती हूँ। और मैंने जीरा और अदरक और लहसुन होता है, मैंने अलग से ही पेस्ट बना के रखा था उसमें, तो उसमें मैंने थोड़ा सा अलग अपनी प्रोसेस से बनाया है palak paneer. देखते हैं कैसे टेस्ट होता है, पर मैं सीरियसली बोलती हूँ, बहुत आप सोच रहे होंगे कि टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं लगता, नहीं रहेगा। सो सीरियसली बहुत अच्छा लगा टेस्ट। मैं इसी प्रोसेस से बनाती हूँ कभी कभार, और नहीं तो नॉर्मली जैसे प्रोसेस होता है वैसे ही बनाती हूँ। और थोड़ा सा ऑयल जब गर्म हो जाता है, थोड़ा सा प्याज मैं ऐड कर लेती हूँ। थोड़ा सा प्याज ब्राउन होने के बाद उसमें थोड़ा सा लाल मिर्च और हल्दी पाउडर ऐड करती हूँ। उसके बाद थोड़ा सा फ्राई होने के बाद मैं जीरा और अदरक लहसुन का अलग सा पेस्ट बना के रखा था, उसमें थोड़ा सा एक स्पून मैंने ऐड किया था। उसको अच्छे से फ्राई होने दिया। थोड़ा सा उसका जो स्मेल होता है, कच्चा कच्चा स्मेल होता है, वो थोड़ा सा अपना पक जाए, तो उसमें थोड़ा सा फ्राई होने के बाद और उसमें थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर मैंने लास्ट में ऐड किया था क्योंकि उसका कलर बहुत अच्छा आए। इसी प्रोसेस से मैं बनाती हूँ palak paneer और मुझे ज़्यादा काफ़ी अच्छा लगता। सो आप कभी ट्राई करिएगा ज़रूर। थोड़ा सा फ्राई होने के बाद एक्चुअली मैं मसाला को थोड़ा सा हल्का मैंने ज़्यादा टाइम फ्राई करती हूँ क्योंकि उसमें जितना अच्छा फ्राई करेंगे ना मसाला भी बहुत अच्छा तो उसका टेस्ट भी अच्छा बनेगा और जब करी पूरा बन जाएगी और ज़्यादा अच्छा टेस्ट रहेगा। सो गाइस, मसाला अच्छे से भुन गया है और उसके बाद मैंने जो पालक का जो ग्राइंड करके रखा था उसमें ऐड कर लेती हूँ और उसे अच्छे से उसको मिक्स कर रही हूँ ताकि मसाला उसके अंदर मिक्स हो जाए। पालक भी अच्छे से थोड़ा सा जो कच्चा थोड़ा सा होगा ना वो थोड़ा सा अच्छे से उससे भून जाए। इसको धीमी आंच में मैं इसको पकाती हूँ, ज़्यादा हाई फ्लेम में नहीं पकाती हूँ।
सो गाइस अभी लास्ट प्रोसेस है ये तड़का मारने के लिए मैंने थोड़ा सा रिफाइन ऑयल किया। अगर आपके पास बटर है तो और भी ज़्यादा अच्छा है। और मैंने थोड़ा सा जीरा ऐड कर लेती हूँ और छोटी छोटी मैंने अदरक का काट करके रखा था उसको थोड़ा सा फ्राई करती हूँ। Then आप जो करी बना के रखे थे आप उसमें उसी प्रोसेस से मैं उसमें डाल लेती हूँ। सो फाइनली मेरा करी बन के रेडी हो गया। लास्ट में गार्निशिंग के लिए मैं थोड़ा सा मलाई बचा के रखा था जो उसमें ऐड कर लेती हूँ। सो फाइनली मेरा palak paneer बन के रेडी हो गया। और सो गाइस आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, ये देखिए मेरी डिनर भी रेडी हो गया। सो गाइस आज के लिए बस इतना ही, मिलते हो नेक्स्ट ब्लॉग में। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट जरूर करें।